हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे khatte aloo. ये बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है, रमज़ान में ज़रूर बनाई जाती है। streetfood ज़रूर ट्राई करिएगा और हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में हम बनाएंगे ये कोकम वाली चटनी जो बहुत ही सिंपल है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर कुछ कलियाँ लहसुन की ली हैं और तीखी वाली मिर्ची मैंने ली थी, ये गुंटूर मिर्ची है। आपके पास दूसरी अगर कोई तीखी मिर्ची अवेलेबल है तो वो ले ले और इसको पानी में सोक कर ले दस मिनट के लिए। साथ में कश्मीरी मिर्ची भी आप सोक कर सकते हैं तो इससे कलर अच्छा आता है। मेरे पास कश्मीरी मिर्ची अवेलेबल नहीं थी तो मैंने कश्मीरी मिर्ची पाउडर एक टेबल स्पून ऐड कर लिया। ये तीखा नहीं होता है बट बहुत अच्छा कलर आता है। थोड़ा सा पानी ऐड कर ले ताकि इसका जो पेस्ट है वो बिल्कुल स्मूथ बन के तैयार हो, कुछ ऐसे। मैंने यहाँ पे नमक ऐड नहीं किया था। अगर आप ये मसाला स्टोर करने वाले हैं रमज़ान के लिए तो नमक और थोड़ा सा विनेगर ऐड करके आप स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे दूसरी तरफ मैंने कोकम लिया है। इसको मैंने आधा घंटा थोड़े से नीम गर्म पानी में भिगो दिया था तो इससे ये बहुत अच्छे से स्मूथ पेस्ट बन के ग्राइंड होता है। इसको हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें कुछ नहीं ऐड करना है, सिर्फ नमक ऐड करना है। बट ये नमक वाला ही था, मेरा ऑलरेडी नमक लगाया हुआ था तो मैंने नमक ऐड नहीं किया था इसमें। अगर आपका बिना नमक वाला है तो थोड़ा सा नमक ऐड कर ले, आधा छोटा चम्मच। और ये मैंने स्मूथ ग्राइंड कर लिया है। ये काफ़ी थिक था तो इसको थोड़ा सा पोरिंग कंसिस्टेंसी में लाने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी यहाँ पे ऐड कर लिया है और एक बार हम इसको अच्छे से फिर से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ प्यूरी बन के तैयार हो गया है। आप इसको भी फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं पंद्रह से बीस दिन तक। ये कोकम की चटनी है तो ख़राब भी नहीं होगी। khatte aloo या कोई भी चाट के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो आलू लिया था। आलू को अच्छे से आपने बॉईल कर लेना है और फिर उसका स्किन आपने पील कर लेना है। ओवर बॉयल नहीं होना चाहिए। इस रेसिपी के लिए तो स्पेशली बेबी पोटैटोज़ यूज़ किए जाते हैं, जो मेरे पास तो अवेलेबल नहीं था तो मैंने ये वाले आलू ही ले लिए हैं। अच्छे से पील करके ना फिर उसको मीडियम पीसेस में आपने कट कर लेना है। आप चाहें तो छोटे पीसेस भी कर सकते हैं, मैंने थोड़े से मीडियम ही रखे थे। और ये सारे बन के तैयार हो गए हैं। अब हम एक तड़का बना के तैयार कर लेंगे। तड़के के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक टेबल स्पून ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो ये मसाला जो हमने ग्राइंड किया था ये सारा मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। साथ में थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था और वो भी हम ऐड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, बस एक से दो टेबल स्पून। हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे एक चुटकी, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर है ये, और थोड़ा सा मैंने गरम मसाला पाउडर ऐड किया था जो कि ऑप्शनल है, टेस्ट अच्छा आता है इससे। नमक ऐड कर लेंगे, हमने चटनी में भी ऐड नहीं करा था और आलू के हिसाब से हमने ऐड करना है। आलू भी बिल्कुल फीका है तो इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। जब ऑयल थोड़ा सेपरेट दिखाई देने लगे ना ऊपर, फिर हमने ये बॉईल किया हुआ आलू ऐड कर लेना है इसके अंदर। फ्लेम अभी हाई ही है और हाई फ्लेम पे इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। तो बस सारा मसाला जो ये आलू को अच्छे से कोट हो जाए तब तक इसको अच्छे से मिक्स कर लें।
साथ साथ इसी टाइम पे मैंने बारीक चॉप किया हुआ धनिया इसमें ऐड कर लिया है। इससे टेस्ट एनहांस होता है, ये देखने में भी अच्छा लगता है। रेसिपी बहुत ही सिंपल है, ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती है। अगर आपके पास उबला हुआ आलू है और kokum chutney रेडी है, देखिए यहाँ पे पूरा पानी इसका ड्राई हो गया है और ऑयल सेपरेट हो गया था, तो इसको मैं डिश आउट कर रही हूँ अभी। आप चाहें तो kokum chutney इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको साइड में इस तरह से सर्व किया था। आप इसको टूथपिक की हेल्प से रिलिश कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.